नमस्कार दोस्तों, welcome back to civil outlook. तो हम करने वाले हैं top 45 most expected important question. इस क्वेश्चन में कौन कौन से सब्जेक्ट होने वाले हैं? हाइड्रोलॉजी के 15 क्वेश्चन लेंगे, बाकी हर एक रिमेनिंग जितने भी सब्जेक्ट आपको दिख रहे हैं हर एक के 5 क्वेश्चन रहेंगे, जिससे आपकी मिक्स प्रैक्टिस हो सके, जो इस सीरीज का एम है। वन वन सब्जेक्ट हम लोग ऐड करते जाते हैं, ठीक है। किस किस एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और किस तरह हम लोग अप्रोच करने वाले हैं, तो DFCCIL का रिक्रूटमेंट जो आज मैं नोटिफिकेशन बनाया है, ठीक है, आपको कल या फिर कल दिन में वीडियो मिल जाएगी, उसके लिए UPPCL के लिए, THDC JE के लिए, npcil के लिए, ssc je के लिए, जितने भी exams हैं जो एक लेवल मैच करते हैं अच्छे क्वेश्चन पेपर का, उन सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। हर एक क्वेश्चन को डिटेल में सॉल्व करेंगे, साथ ही साथ उससे रिलेटेड जो important facts हैं जो आपको नॉलेज में होना चाहिए, उसके पीछे का लॉजिक क्या है, ठीक है, क्योंकि आज के टाइम में जितने भी क्वेश्चन बनते हैं उनके पीछे एक लॉजिक होता है, जो अप्रोच आपको पकड़नी पड़ेगी तभी आप आज के टाइम पे किसी एग्जाम को निकाल पाएंगे, अदरवाइज आप क्वालिफाइंग होके ही रह जाएंगे, सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। तो उसके बारे में हम लोग बात करेंगे किस तरह आपको अप्रोच करना है किस क्वेश्चन को, और उससे रिलेटेड जो important facts हैं वो क्या हैं, ठीक है। तो वन बाय वन क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो पहले क्वेश्चन की बात करते हैं, the change in surface water storage, यानी कि कोई भी सरफेस वाटर की स्टोरेज है उसमें क्या चेंज हो रहा है यूजिंग वाटर बजट इक्वेशन। वही वाटर बजट इक्वेशन क्या है, वाटर बजट इक्वेशन क्या है कि किसी में कितना पानी आ रहा है किसी भी तरीके से और कितना पानी जा रहा है, तो उसमें कितना चेंज हो रहा है उसके वाटर लेवल में, ठीक है, या फिर वाटर सरफेस में, ठीक है। Given ignoring any stream water inflow, यानी कि कोई भी वाटर इनफ्लो आ रहा है उसको अपने को स्ट्रीम के थ्रू वो हमको इग्नोर करना है। क्या होता है इनफ्लो, इनफ्लो क्या है, प्रेसिपिटेशन, यानी कि किसी तरह का किसी भी तरीके से पानी एटमॉस्फेयर से आ रहा है आपकी वाटर बॉडी में, तो उसको प्रेसिपिटेशन कहेंगे, तो इनफ्लो हो गया, सही है, ठीक है, यानी कि inflow minus outflow equal to change in storage. Inflow में क्या है, प्रेसिपिटेशन, ठीक है, इनफिल्ट्रेशन माइनस होता है, ठीक है, इनफिल्ट्रेशन माइनस होता है, इवेपोरेशन ये भी माइनस होता है, ठीक है, ये भी माइनस होता है, ये भी ठीक है, ठीक है। Net run off from watershed, हाँ जो रन ऑफ होकर चला जाता है नदी नालियों में, ठीक है, नदियों में नहीं जाता है, जाके नाली वालियों में जाके वेस्ट हो जाता है, ठीक है, तो वो भी आपका वेस्टेज में आता है, ठीक है, तो वो भी वेस्ट हो जाता है, यानी कि option number A is the right answer, okay, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन की ओर देखते हैं। In India which of the following is adopted as standard recording rain gauge. देखिए दो टाइप के रेन गेज होते हैं, एक रिकॉर्डिंग रेन गेज होता है, एक नॉन रिकॉर्डिंग होता है, ठीक है। जो रिकॉर्डिंग रेन गेज है वो ये तीनों हैं, ठीक है, और नॉन रिकॉर्डिंग रेन गेज अपने पास एक ही सीमेंस रेन गेज। लेकिन इंडिया में भी हम लोग कौन सा यूज करते हैं, इसकी मैं short ट्रिक बताता हूँ। तो फन यानी कि मजाक आप लोग याद रखते हैं, फन, फन मजाक की तरह, F for floating type, N for, N for natural siphon type, ठीक है, यानी कि नेचुरल साइफन टाइप। इसके दो नाम है, फ्लोटिंग टाइप और नेचुरल साइफन टाइप। इसके दोनों नाम आपको याद रखने, कंफ्यूजन हो सकता है कहीं आपको नेचुरल साइफन टाइप हटा के फ्लोटिंग टाइप दे दिया तो आप कंफ्यूज मत होना कि नेचुरल साइफन टाइप तो लिखा नहीं है, तो फ्लोटिंग टाइप भी उसका दूसरा नाम होता है। अब बात करते हैं कि इसका डाया होता है आपका, वो होता है 12.7 सेंटीमीटर। ये भी इंपॉर्टेंट है कि 12.7 सेंटीमीटर इसका डाया होता है। ओके, यानी कि option number C is the right answer. ठीक है, क्वेश्चन हो गया, क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी हो गए और उसका दूसरा नाम क्या है ये भी हो गया। तो इस तरह आपको अप्रोच करना किसी भी क्वेश्चन को। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, the radius of influence is. देखिए रेडियस ऑफ इन्फ्लुएंस क्या होता है उसको समझते हैं। ये कोई वेल है अपना, ठीक है, ये ग्राउंड लेवल है, ओके, इसके सेंटर से, ठीक, वाटर लेवल इस तरह अपने का जाएगा और जहाँ पे ड्रॉ डाउन अपना जीरो हो जाएगा, वाटर लेवल यहाँ पे आ जाएगा, तो इस डिस्टेंस को सेंटर से इसको बोलते हैं रेडियस ऑफ इन्फ्लुएंस, यानी कि उसका कहाँ कहाँ तक इन्फ्लुएंस है। ठीक है, तो उसकी डेफिनेशन देखते हैं, radius of the main well, यानी कि इसकी ये वाली डिस्टेंस, ये तो गलत है ना, ये तो गलत है, distance from the well of main well to the point of zero drawdown, तो ये सही है, लेकिन इससे भी एक्यूरेट कोई हो सकता है क्या? क्योंकि क्वेश्चन में क्या हम अपने को चूज करना है, best option, most appropriate option हमको देखना होता है। सी को देखते हैं, distance from the centre of the main well to the point of zero drawdown, तो ये इससे बेस्ट है। अगर मान लो ये भी नहीं होता, मान लो अगर सी भी नहीं होता और नन ऑफ दीज दे रखा है तो हम लोग डी लगाते, ठीक है। अगर मान लो डी नहीं होता, नन ऑफ दीज की जगह अदर कोई पॉइंट दे रखा होता और सी भी नहीं होता तो हम लोग बी लगाते, क्योंकि उस समय अपने पास ऑप्शन कौन सा होता, बेस्ट ऑप्शन बी होता। लेकिन इस समय अपने पास एक्यूरेट ऑप्शन है सी, तो हम लोग सी लगाएंगे, ठीक है, यानी option number C is the right answer. Okay, तो अगला क्वेश्चन है, the percentage of earth covered by water is about. देखिए ये हमारी अर्थ है, तो उसका 71% पानी वाटर से कवर्ड है और जो रिमेनिंग है वह आपका जो लैंड है उससे कवर्ड है। लेकिन डिफरेंस है, इस 71% का भी 97% वाटर क्या है अपना सेलाइन समुद्र में चला जाता है। जो बारिश होती है तो नदियों में जाता है, नदियों के थ्रू वो समुद्र में जाके मिल जाता है, जो हमारा वेस्टेज हो जाता है उसको हम लोग यूज़ नहीं कर सकते। यानी कि 71% का भी हम लोग सिर्फ 3% वाटर हमारा पीने के लिए अवेलेबल है, वो भी हमारा क्या कम होता जा रहा है। इसी वजह से तो वाटर बॉडीज़ को रिजर्व किस तरह रखा जाए, इस पे जो आने वाली जो सरकारें हैं अभी ग्लोबली आप लोग न्यूज़ देखते होंगे तो इस पर बहुत से पैक्ट साइन हो रहे हैं अदर अदर कंट्रीज़ के बीच में कि किस तरह हम लोग ग्लोबल वार्मिंग कम कर करें, ठीक है, जिससे हमारा जो ग्लेशियर कम मेल्ट होंगे, कम मेल्ट होंगे तो जो वाटर जो स्टोरेज हमारा वो अच्छा रहेगा और कम पानी हमारा वेस्ट हो पाएगा सेलाइन में कन्वर्ट होकर, क्योंकि ज़्यादातर पानी हमारा बाढ़ वाड़ के थ्रू कहाँ पे चला जाता है, समुद्र में पहुँच जाता है, ठीक है। यानी कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या, option number C 71%। Okay, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, the average annual rainfall over the whole India is estimate. देखिए अगर पूरे इंडिया की बात करें हम लोग तो एवरेज रेनफॉल इंटेंसिटी अपनी कितनी है, 120 सेंटीमीटर लेके चलते हैं, ठीक है। लेकिन बेस्ट ऑप्शन कौन सा है, कोई नहीं दे रखा, लेकिन बेस्ट ऑप्शन कौन सा है, एक सौ निन्यानवे, एक सौ उन्नीस सेंटीमीटर, क्योंकि सबसे पास कौन सा है, 119, ठीक है, यानी कि option number D is the right answer. Okay, अगला क्वेश्चन देखिए, the percentage of total quantity of water in the world कितना है, 71%, that is saline is about. देखिए 71% तो वाटर है अर्थ पे, कितना 71% तो वाटर है अर्थ पे, लेकिन उसका 97% सेलाइन है, यानी समुद्र में चला जाता है तो सेलाइन हो जाता है, और 3% पानी पीने के लिए अवेलेबल है, लेकिन 97% क्या है अपना सेलाइन, यानी कि option number D is the right answer. अगर यहीं पे ये पूछ लेता कि कितना परसेंटेज वाटर, अ, हमारे लिए अवेलेबल है तो वो कितना होता, 3% होता। क्वेश्चन कैसा भी बन सकता है, लेकिन आपको लॉजिक पता होना चाहिए। ओके, अगला क्वेश्चन क्या कहता है, a rainfall with an intensity of 10 mm per hour is classified as. देखिए तीन मैं बता रहा हूँ, एक तो 2.5 है, ठीक है, एक, अ, 2.5 से 7.5 है, एक 7.5 से ग्रेटर है, इसको बोलते हैं लाइट, ठीक है। अगर, अ, आपका इससे कम है तो लाइट बोलेंगे, इन दोनों के बीच में है तो मॉडरेट बोलेंगे, और इससे ज़्यादा है तो हैवी बोलेंगे। तो 10 एम एम पर आवर, ठीक है, ये सब एम एम पर आवर में है, ये 7.5 से ज़्यादा है तो किस में आएगा, ये हैवी में आएगा, यानी कि option number D is the right answer according to the question. अब ये तीनों डाटा आपको याद रखने हैं या फिर कहीं आपके नोट्स में नोट डाउन कर लेने हैं कि 2.5 एम एम पर आवर से कम है तो वो लाइट रेन में आएगा, 2.5 से 7.5 एम एम पर आवर में है तो मॉडरेट रेन आएगा, अगर 7.5 एम एम पर आवर से ज़्यादा है तो हैवी रेन की कैटेगरी में आएगा। तो ये तीनों डाटा अगर आपको याद रखने हैं, ठीक है, जिससे आपके नोट्स भी बनते जाएंगे। ओके, अगला क्वेश्चन क्या कहता है, which is the odd one in the following. Odd आपको पहचानना है, स्नो, स्लीट, रेन, हेल। देखिए रेन एक लिक्विड फॉर्म है, जो प्रेसिपिटेशन का लिक्विड फॉर्म है, बाकी जितनी भी तीन है स्नो, स्लीट, हेल, वो सब आइस फॉर्म है, ठीक है, यानी option number C is the right answer. Okay, अगला क्वेश्चन क्या कहता है, a plot between rainfall intensity, यानी कि रेनफॉल इंटेंसिटी वर्सेस टाइम, ठीक है, तो उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं हम लोग हिटोग्राफ। देखो हिटोग्राफ, फाइटोग्राफ, ठीक है, मास कर्व, आइसोहाइट्स, इन सब में कंफ्यूज नहीं होना कि कभी हम लोग हाइड्रोग्राफ का जो हाइड्रोलॉजी का इंपॉर्टेंट टॉपिक है हाइड्रोग्राफ, उस पर कभी डिस्कस करेंगे तो इन चीज़ों को डिटेल में मैं बताऊंगा, जिससे आपको जो डाउट है वो एकदम क्लियर हो जाएगा, ठीक है। फिलहाल इंटेंसिटी फॉर इंटेंसिटी ऑफ टाइम के बीच में जो ग्राफ होता है उसको बोलते हैं हम लोग हाइड्रोग्राफ, हाइड्रोग्राफ, हाइड्रोग्राफ नहीं हाइड्रोग्राफ, ठीक है। लेकिन हाइड्रोग्राफ अगर पूछ लेता, जो भी पूछा जाता है मेजोरिटी, तो क्या होता है डिस्चार्ज बट वर्सेस टाइम, यानी कि metre cube per second versus टाइम, यूनिट में लिख सकता है। मान लो उसने रेनफॉल इंटेंसिटी नहीं लिखा, वो लिख देता कि M M per hour versus time किसके बीच का ग्राफ है, तभी वो हाइड्रोग्राफ होता है, क्योंकि एम एम पर आवर क्या रिप्रेजेंट करता है अपनी रेनफॉल इंटेंसिटी, कि कितनी इंटेंसिटी से बारिश हो रही है, ठीक है। यानी कि option number C the right answer according to the question. Okay, अगला क्वेश्चन क्या कहता है, विंड स्पीड इज मेजर्ड है, तो सब लोग जानते हैं एनिमोमीटर से हम लोग मेजर करते हैं, simple. Okay, lysimeter is use to measure, बहुत एग्जाम में ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, सब लोगों के जिनको हाइड्रोग्राफ का आइडिया भी नहीं है उन लोगों को ये क्वेश्चन दिमाग में छप गया होगा, इवेपो ट्रांसपिरेशन, ठीक है, इवेपो ट्रांसपिरेशन ये सब लोग जानते हैं। The average pen coefficient for standard US, US weather bureau is class pen. देखिए यूएस में कौन सा यूज होता है, ठीक है, पेन कोफिशिएंट होता है क्या, पहले ये बात करें पेन कोफिशिएंट होता क्या है। देखिए जो हमारी नहरें हैं तो उससे कितना पानी इवेपोरेट हो रहा है, तो इवेपोरेशन जिसको हम लोग बोलते हैं, वो हम लोग कैसे मेजर करेंगे, उसके लिए हम लोग सैंपल लेते हैं पेन, एक पेन लेते हैं, ठीक है। लेकिन क्या इस पेन से जितना इवेपोरेशन हो रहा है एक्चुअल में लेक से भी उतना इवेपोरेशन होता है? नहीं होता है। तो हम लोग लेक इवेपोरेशन एल ई जिसको शॉर्ट में बोलेंगे उसको क्या बोलते हैं, पेन कोफिशिएंट, यानी कि सीपी से डिनोट करते हैं इसको, इनटू पेन इवेपोरेशन यानी पीई। जितना पेन में इवेपोरेशन हो रहा है उसको पेन कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा लेक इवेपोरेशन निकल आता है। लेकिन जो पेन कोफिशिएंट है यूएस में इसको यूज करते हैं हम लोग 0.70, लेकिन वहीं आकर हम लोग इंडिया की बात करें तो कितना यूज करते हैं 0.80। ध्यान रखना दोनों ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे यूएस क्लास ए के लिए पूछा है, इंडियन स्टैंडर्ड क्लास ए के लिए पूछ लेता तो 0.80 हो जाता, क्योंकि यूएस क्लास ए के लिए पूछा यानी कि option number B is the right answer. अगर वहीं पूछ लेता इंडियन स्टैंडर्ड क्लास के लिए तो 0.80 आपका आंसर होता है, जो कि ऑप्शन में नहीं है, अगर होता तो। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, hydrograph is a plot of rainfall intensity against time, तो ये हाइड्रोग्राफ है, हाइड्रोग्राफ नहीं है। स्ट्रीम डिस्चार्ज अगेंस्ट टाइम, देखिए डिस्चार्ज बोल दिया तो मीटर क्यूब पर सेकंड हो गया वर्सेस टाइम, यानी कि option number B is the right answer according to the question. Okay, a unit hydrograph, देखिए ये मैंने आपका हाइड्रोग्राफ बनाया, ये इस तरह होता है हमारा हाइड्रोग्राफ, ठीक है। ये हमारा डी आर एच होता है, डायरेक्ट रन ऑफ हाइड्रोग्राफ, ये हमारा बेस फ्लो होता है, ये आपका इस जो मीटर क्यूब पर सेकंड में चलता है, ठीक है, ये टाइम में चलता है, ठीक है, ये ऑर्डिनेट्स होते हैं हमारे डिस्चार्ज के। ओके, तो यूनिट हाइड्रोग्राफ क्या होता है, डायरेक्ट रन ऑफ हाइड्रोग्राफ ही होता है एक टाइप का, लेकिन उस कंडीशन में जो डायरेक्ट रन ऑफ होता है उसकी वो कितना होता है, 1 यूनिट होता है, यानी कि 1 सेंटीमीटर होता है, ठीक है, 1 एम एम भी हो सकता है यूनिट, लेकिन यूनिट 1 होता है। एन की वैल्यू कितनी होती है अपनी, 1 होती है, ठीक है। इसका फॉर्मूला भी मैं बता देता हूँ, N equal to zero point three six into summation of area, जितना भी एरिया है आपका, अपॉन आपका जो आपका जो भी कैचमेंट एरिया उसका एरिया, ठीक है। तो is a one unit of peak discharge, तो ये गलत है, ठीक है। One unit of rainfall intensity, ये भी गलत है। One unit of direct run off, तो ये सही आंसर है, यानी option number C is the right answer according to the question. Okay, अगला क्वेश्चन क्या कहता है, which of the following is the most suitable chemical which can be applied to the water surface for reducing evaporation. तो उसके लिए हम लोग दो टाइप के केमिकल यूज करते हैं, एस सी से याद कर लीजिए या फिर सी एस से याद कर लीजिए, सी एस ब्रांच है, सेटाइल एल्कोहल और एक स्टेराइल एल्कोहल। शॉर्ट ट्रिक में बता रहा हूँ, सी एस यानी कि कंप्यूटर साइंस, सेटाइल एल्कोहल और स्टेराइल एल्कोहल, ठीक है, यानी कि option number C is the right answer according to the question. Option को कंबाइन करके भी दे सकता है कि इन दोनों में से कौन सा यूज होता है, साथ में लिख दिएगा सेटाइल एल्कोहल, स्टेराइल एल्कोहल, दूसरा कॉम्बिनेशन बन जाएगा इथाइल एल्कोहल, ठीक है, स्टेराइल एल्कोहल। तो बेस्ट कौन सा रहेगा, सी एस, क्योंकि सेटाइल एल्कोहल और स्टेराइल एल्कोहल दोनों यूज होते हैं, ठीक है। इस तरह भी क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है क्योंकि आज के टाइम पे ऐसे क्वेश्चन फ्रेम हो रहे हैं। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, ठीक है, the average quantity of water in LPCD. LPCD full form में बहुत से बच्चे कंफ्यूज होते हैं, मैं बता देता हूँ, लीटर या, ठीक है, इसकी फुल फॉर्म में आपको ये बैक हो गया, ठीक है, मैं क्लियर करके फिर से आपको फुल फॉर्म बता देता हूँ, ठीक है। Litre per capita per day, capita यानी कि पर पर्सन, यानी कि कितने लीटर पानी पर पर्सन पर डे में यूज हो रहा है, यानी कि एक इंसान एक दिन में कितना पानी इस्तेमाल कर रहा है। तो according to I S domestic purpose से कितनी होती है सब लोग जानते हैं, one thirty five litre, one thirty five litre. बहुत से एग्जाम में रिपीट हो चुका है ये क्वेश्चन, ठीक है। ठीक है, साइकिल क्या है, पहले ओल्ड क्वेश्चन यूज होते थे, ओल्ड क्वेश्चन से एग्जामिनर बड़े नए क्वेश्चन की ओर, नए क्वेश्चन से फिर वो रिटर्न होकर कुछ क्वेश्चन जो पुराने उन क्वेश्चन को ले लेते हैं, क्योंकि बच्चे क्या नए क्वेश्चन की ओर फोकस करने लग जाते हैं और एग्जामिनर ऐसे क्वेश्चन ही उठाते हैं जिन बच्चों को, जिन क्वेश्चंस को बच्चे भूल चुके होते हैं, तो वो ओल्ड क्वेश्चंस होते हैं बहुत ज़्यादा ओल्ड, उनको लेके आ जाते हैं फिर से, क्योंकि बच्चे नए क्वेश्चन की ओर फोकस करने लगते हैं, तभी मैं ऐसे क्वेश्चन रखता हूँ। ओके, अगला क्वेश्चन क्या कहता है, which of the following statement is correct, कौन सा करेक्ट है आपको वो बताना है। Rich class consumes less water, भाई अमीर लोग कब से कम पानी यूज़ करने लगे, जितना ज़्यादा अमीर, अमीर का मतलब जितनी ज़्यादा फैसिलिटीज, कार गाड़ियाँ, उतना ज़्यादा पानी यूज़ करेंगे कार धोने के लिए, तो पानी तो ज़्यादा कंज्यूम होगा, तो ये तो गलत है ना, अपने को करेक्ट देखना है, तो ये गलत है। Intermittent water supply leads to less water consumption, सही है भाई, अगर आपको जो प्रेशर इंटेंसिटी है आपकी वाटर सप्लाई की वो कम है तो आपके घर में कम पानी पहुंचेगा, भाई कम पानी कम पहुंचेगा तो आप लोग कम पानी ही तो यूज़ करेंगे और कम लॉस करेंगे, ठीक है, तो वही सीधी फंड है, तो option number B is right answer according to the question. Okay, आने वाले जो क्वेश्चन है वो ऑप्शन है वो आपको देखने की जरूरत भी नहीं है, ठीक है।
Consider the following statement. Arithmetical increase method is suitable for new cities. देखिए अर्थमेटिक इंक्रीज मेथड अगर आपने देखा होगा तो एक कांस्टेंट जो ग्रोथ है उसको बताता है, यानी कांस्टेंट, यानी कि कोई ग्राफ है आपका इस तरह तो कांस्टेंट बताता है। तो भाई ये न्यू सिटीज़ के लिए तो ऐसा होता है, न्यू सिटीज़ के लिए तो रैपिड होता है, तो ये तो गलत है, गलत है, यानी वन इज रॉन्ग। तो वन रॉन्ग कहाँ पे है, वन यानी ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, ठीक है। सेकंड में दे-, देखते हैं, the decreasing growth rate method is used where the rate of growth showed a downward pattern, तो ये सही है, ठीक है। Geometrically increase method is use for old cities, गलत, ओल्ड सिटीज के लिए तो हम लोग इसको यूज करते हैं अर्थमेटिक इंक्रीज मेथड को। जियोमेट्रिकल इंक्रीज मेथड करते हैं हम लोग यंग सिटीज के लिए, न्यू सिटीज के लिए, यंग सिटीज बोल सकते हैं, न्यू सिटीज बोल सकते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर थर्ड भी जो है अपना गलत है, तो ये भी गलत हो गया, यानी option number C is the right answer according to the question. इस तरह आप एलिमिनेट करके भी कर सकते हैं। देखिए ये कैसा क्वेश्चन था, इस क्वेश्चन में अगर आपको एक भी पॉइंट के बारे में नॉलेज नहीं है, जो तीन मेथड है उनके एक भी पॉइंट के बारे में नॉलेज नहीं है, तो आप इसको गलत कर देंगे, ठीक है। मैं एक एक पॉइंट बोल रहा हूँ। अर्थमेटिक इंक्रीज मेथड यूज होता है ओल्ड सिटीज़ के लिए, ठीक है। जो जियोमेट्रिक इंक्रीज मेथड यूज होता है यंग सिटीज़ के लिए या फिर न्यू सिटीज़ के लिए, ठीक है। यंग सिटीज़ होगी तो उसमें ज़्यादा पॉपुलेशन ग्रोथ होता है, ठीक है। तो ये दोनों स्टेटमेंट आप लोग नोट डाउन कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है। Okay, which of the following statement is wrong regarding permanent hardness. देखिए इसके लिए मैं अच्छे तरीके से आपको समझाता हूँ। हार्डनेस दो टाइप की होती है, हम लोग कहते हैं ना टोटल हार्डनेस, ठीक है। मैं आपको यहाँ नोट डाउन करके बताता हूँ कि टोटल जो हार्डनेस होती है, एक होती है carbonate hardness plus non carbonate hardness. Non carbonate hardness को बोलते हैं हम लोग परमानेंट हार्डनेस, और जो कार्बोनेट हार्डनेस होती है उसको बोलते हैं हम लोग टेम्परेरी हार्डनेस, ठीक है। ये क्या होता है आपका कैल्शियम एंड मैग्नीशियम की वजह से होती है। कार्बोनेट हार्डनेस में क्या होता है, कैल्शियम मैग्नीशियम के कार्बोनेट होते हैं, कार्बोनेट होते हैं और बाइकार्बोनेट होते हैं। किसके होते हैं, कैल्शियम एंड मैग्नीशियम के। नॉन कार्बोनेट हार्डनेस में क्या है, इसके सल्फेट होते हैं कार्ब, आपके कैल्शियम और मैग्नीशियम के, और क्लोराइड होते हैं। कंफ्यूजन एकदम दूर। कार्बोनेट हार्डनेस टेम्परेरी हार्डनेस होती है, ये किससे होती है, carbonate and bicarbonate calcium and magnesium की वजह से टेम्परेरी जो हार्डनेस है, और इसको हम लोग बॉइलिंग से रिमूव कर सकते हैं। नॉन कार्बोनेट हार्डनेस को हम लोग टेम्परेरी हार्डनेस नहीं बोलते, क्योंकि भाई इसको हम लोग रिमूव नहीं कर पाते ना परमानेंटली, ठीक है, बॉइलिंग के द्वारा। और ये किससे होती है, ये कैल्शियम एंड मैग्नीशियम के सल्फेट एंड क्लोराइड से होती है। तो क्वेश्चन क्या बोलता है, wrong regarding permanent hardness. Permanent hardness कौन सी, नॉन कार्बोनेट हार्डनेस के रिगार्डिंग आपको स्टेटमेंट देना है। पूरा कंफ्यूजन क्लियर, ठीक है। अब बात करते हैं ऑप्शन की ओर। It is a carbonate hardness, ये तो गलत है, ठीक है, पहला ऑप्शन ही गलत है। It is due to presence of sulphate, chloride and nitrate of calcium and magnesium. Option number B is the right answer according to the question.
ठीक है, अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन, लेकिन गलत है। लेकिन पूछा क्या उसने, पूछा तो गलत ही है ना, तो आपको गलत ही बताना है। गलत कौन सा निकल गया था, ऑप्शन नंबर ए, ये तो सही है ना। क्वेश्चन को चेक करना है, क्वेश्चन में पूछा कौन सा रॉन्ग, क्या पूछा क्वेश्चन में, रॉन्ग पूछा है, ठीक है। सी को देखते हैं, it can not be remove by boiling, तो ये सही है, ठीक है। डी देखते हैं, it requires special method of water softening to get remove, yes it is right, यानी कि बी सी डी राइट है, लेकिन क्वेश्चन में पूछा रॉन्ग है, इस वजह से ए राइट आंसर है अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन, क्योंकि वही गलत है। ओके, ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। वन टी सी यू यानी true colour unit is equal to, देखिए one T C U, one J T U, one N T U, तो इन सब का एक कॉम्बिनेशन मैं आपको बता रहा हूँ। जो भी हम लोग मटेरियल लेते हैं वो तो पहली बात होता है एम जी में, कितना होता है वन, यहाँ पर लिख देता हूँ नीचे आके वन एम जी होता है, प्लस वन आपका जो लीटर होता है वो डिस्टिल वाटर होता है। ये कॉम्बिनेशन आप लोग याद रखना, इससे आप लोग क्वेश्चन को आराम से सॉल्व कर लोगे। एक और देखते हैं, the colour produce by one gram, gram नहीं होता वन एम जी होता, तो ये गलत हो गया। The colour produce by one M G of platinum cobalt, ये सही है। The colour produce by one M G of platinum cobalt in one litre of distil water, तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन कौन दे रहा है, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे रहा है ऑप्शन नंबर सी। बी भी सही है, लेकिन उससे बेस्ट ऑप्शन कौन सा है, सी है, यानी कि option number C is the right answer according to the question. D को देखते हैं तो इसमें एम एल में दे रखा है, लेकिन होता है कि इसमें लीटर में, यूनिट्स का बहुत ज़्यादा गेम होता है इंजीनियरिंग में, ठीक है, यानी कि option number C the right answer according to the question. अगला क्वेश्चन देखते हैं, a clay soil sample having porosity यानी कि एन दे रखा आपको 0.5, डिग्री ऑफ सैचुरेशन यानी कि एस दे रखा आपका 0.70, ठीक है। मैं सीधे आपका परसेंटेज से डेसिमल में कन्वर्ट कर लेता हूँ जिससे कैलकुलेशन में कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। और स्पेसिफिक ग्रेविटी की बात करें तो स्पेसिफिक ग्रेविटी कितनी 2.7 यानी जी एस 2.7, ठीक है। इस समय पेन नहीं है, लेकिन जितना मैं आपको समझा सकता हूँ उतना समझना आपको, कैलकुलेशन आपको करनी है। और यूनिट वेट ऑफ वाटर दे रखा 10 किलोमीटर पर मीटर का। Unit weight of the clay पूछा है, unit weight of clay gamma B पूछा है, गामा बी क्या है, G gamma W upon one plus W upon one plus E, ठीक है। वन प्लस इसको हम लोग इस तरह भी लिख सकते हैं, G gamma W one plus W into one minus N, ठीक है। इसको आपको सॉल्व करना है। जी आपको पता है टेन है, गामा डब्लू जी टू पॉइंट सेवन है, गामा डब्लू टेन है, वन माइनस एन, एन की वैल्यू पता है जीरो पॉइंट फाइव है, one plus W E dot S equal to W dot G से, ठीक है। डब्लू को जी पता है आपको, एस पता है, ई एन से निकाल लेंगे, यहाँ से डब्लू निकल जाएगा। इस वैल्यू को आप लोग यहाँ पुट करेंगे, इस पूरे को सॉल्व करेंगे तो ऑप्शन नंबर बी यानी कि सिक्सटीन पॉइंट नाइन नाइन जो कि आपका अप्रॉक्स सत्रह किलोमीटर पर मीटर क्यूब है, वो आंसर आ जाएगा। ओके, अगले क्वेश्चन को देखते हैं, कंसाइडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, ठीक है, which of the following statement is correct. यहाँ देखना है इनकरेक्ट पूछा है करेक्ट पूछा है, इस पर फोकस करना है अपने को, ठीक है। At the steady state condition flow is not change but pore water pressure may get change. भाई फ्लो चेंज नहीं होगा तो पोर वाटर प्रेशर कैसे चेंज हो जाएगा, यानी कि ये भी तो गलत है, वन इज रॉन्ग, तो ये डी तो ऑटोमेटिक कैंसिल हो गया और ए भी कैंसिल हो गया, ठीक है। Clay soil takes longer time to this saturated, तो ये सही है भाई, इसकी पोरोसिटी कम है, ठीक है, तो सही है। Entrapped gases reduce the hydraulic conductivity, तो ये भी सही है, यानी कि टू थ्री किसमें, option number B is the right answer according to the question, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, consider the following assumption of one D consolidation theory. Consolidation theory उसको हम लोगों को अजम्पशन है उनको चेक करना है। The soil is saturated, isotropic and homogeneous, right. Darcy law is valid, right. Flow occurs only in vertical direction, right. The strain are small, right. यानी चारों के चारों स्टेटमेंट राइट है, पूछा भी क्या है, राइट पूछा है, ठीक है, रॉन्ग नहीं पूछा, राइट पूछा, यानी कि option number D is the right answer according to the question. Okay, अगला क्वेश्चन क्या कहता है, a line load of infinite length has intensity of कितना 150 किलोमीटर पर मीटर, ठीक है। What is the vertical stress at a depth of 5 metre below the earth surface at the centre of the load, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं लाइन लोड मेथड का फॉर्मूला क्या होता है, क्यू इक्वल टू जो आपका सिग्मा जेड होता है वो two Q by pi Z होता है बिलो द, ठीक है, और टू क्यू की वैल्यू वन फिफ्टी दे रखी है, ठीक है, यानी कि पाई की वैल्यू पाई रखेंगे, जेड की वैल्यू आपकी फाइव दे रखी है। इसको अगर आप लोग सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 19 किलोमीटर पर मीटर स्क्वायर। ओके, अगला क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग। Consider the following statement, liquefaction is associate with fine sand and highly sensitive clay, तो ये सही है, ठीक है। Quick sand is the condition when effective stress become zero, तो ये भी सही है। Quick clay is a type of clay, तो ये भी सही है। Liquefaction is possible in saturated sand, तो ये भी सही है। यानी कि चारों के चारों ऑप्शन राइट है, यानी कि option number D is the right answer according to the question. Okay, अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इससे मैं आपकी थोड़ा डाउट्स क्लियर कर दूंगा। To check the deflection for a two way slab, देखिए टू वे स्लैब, ठीक है, टू वे स्लैब की बात कर दी यहाँ पे। The ratio of span to overall depth of slab simply supported two way with mild steel. देखिए देखिए मैं इसको क्लियर करता हूँ, वन वे स्लैब होगी या फिर सिंपली सपोर्टेड बीम होगी, ठीक है, वन वे स्लैब हो गया आपका, कैंटिलीवर बीम हो गया, कंटिन्यूस हो गया, ठीक है। तो इन सब के लिए कैंटिलीवर के लिए कितना होता है, सेवन होता है, सिंपली सपोर्टेड बीम के लिए कितना होता है आपका, ट्वेंटी होता है, और कंटिन्यूस के लिए होता है आपका ट्वेंटी सिक्स। ये स्पान टू इफेक्टिव डेप्थ का रेशियो होता है। Okay, span to effective depth यानी स्मॉल डी। लेकिन टू वे स्लैब में क्या होता है, स्पान टू ओवरऑल डेप्थ का रेशियो होता है, ठीक है। ये माइल्ड स्टील के लिए कितना होता है, ये माइल्ड स्टील के लिए होता है आपका थर्टी फाइव, ठीक है। अगर यही ये एच वाई एस डी के लिए होता तो इसका पॉइंट एट कर देते। भाई पॉइंट एट क्यों कर रहे हो? देखो जितना अच्छा क्वालिटी का स्टील बढ़ जाएगा उतनी स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी, स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी तो डिफ्लेक्शन भी क्या होगा, कम हो जाएगा। कम होने के लिए किसी ऐसे फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे जिसकी वैल्यू लेस देन वन हो, तो जीरो पॉइंट एट क्या लेस देन वन है, ठीक है, कितना है, लेस देन वन है। लेकिन यहाँ पे माइल्ड स्टील के बोला है तो थर्टी फाइव ही राइट आंसर होगा। अगर माइल्ड स्टील के अलावा वो कर देता कि एच वाई एस डी बार तो थर्टी फाइव इंटू पॉइंट एट कर देते, जो भी वैल्यू आती वो उसका आंसर हो जाता। ओके, तो option number A is the right answer. The modular ratio of concrete whose permissible compressive stress is C may be obtained from the equation. तो हम लोग जानते हैं M equal to two eighty by three sigma C B C, यानी option number C is the right answer. Okay, और एक इंपॉर्टेंट बात है इसमें कि इसमें हम लोग जो है आपका क्रीप का जो लेते हैं वो पार्शियली लेते हैं, ठीक है, फुली क्रीप का हम लोग कंसिडर नहीं करते हैं। अगला क्वेश्चन है, side reinforcement shall be provided in the beam when depth of the web in a beam exceed. देखिए दो कंडीशंस बनती है, इसमें भी मैं आपको कंप्लीट बताता हूँ। दो कंडीशंस बनती है। पहला, अगर आपने टॉर्जनल जो टॉर्जनल चीज़ नहीं लग रही है, यानी ट्विस्टिंग नहीं हो रही है, तो आप लोग सेवन फिफ्टी सेंटीमीटर से ज़्यादा है तो प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है, साइड रिइंफोर्समेंट। ओके, अगर टॉर्क लग रहा है तब हम लोग फोर्टी फाइव सेंटीमीटर से ज़्यादा है तो प्रोवाइड कर देंगे। दो कंडीशन ध्यान रखना, एक सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर में टॉर्क नहीं लग रहा क्योंकि यहाँ पे कुछ टॉर्क के बारे में बोला नहीं है, तो सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर राइट आंसर होगा। अगर टॉर्क बोल देता और उसके साथ बोल देता कि फोर्टी फाइव सेंटीमीटर भी ऑप्शन में है, तो आप लोग फोर्टी फाइव सेंटीमीटर राइट आंसर होता। अब बात कर देते हैं कि साइड इन्फोर्समेंट की वैल्यू कितनी होती है। ये होती है zero point one centimetre of the total gross area, यानी कि जीरो पॉइंट वन परसेंट तो हम लोग प्रोवाइड करेंगे, लेकिन साइड इन्फोर्समेंट कहाँ प्रोवाइड करते हैं हम लोग, यहाँ पे इस साइड में और उस साइड में, तो जीरो पॉइंट वन परसेंट तो टोटल है, लेकिन ऑन ईच साइड कितना प्रोवाइड करेंगे, इसका हाफ, यानी कि जीरो पॉइंट जीरो फाइव परसेंट इधर प्रोवाइड करेंगे, जीरो पॉइंट जीरो फाइव परसेंट इधर प्रोवाइड करेंगे, यानी कि zero point zero five percent on each side. इससे बहुत अच्छा क्वेश्चन बन जाएगा आपका, तगड़ा क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है, zero point zero five percent on each side, या फिर बोल देगा कि zero point zero one percent on each side, या फिर zero point one percent on each side. तो ऑन ईच साइड बात करें तो जीरो पॉइंट जीरो फाइव परसेंट होता है, और टोटल की बात करें तो जीरो पॉइंट वन परसेंट होता है। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं। In singly reinforced beam compression is borne entirely by concrete. तो कंडीशन तो दे नहीं रखी है ना कि आपका अंडर है, ओवर है या फिर बैलेंस है, तो इसमें हम लोग कह नहीं सकते, तो ऑप्शन इज नॉट राइट, ठीक है। Steel possesses initially stress when embedded in concrete, तो ये भी गलत है, ठीक है। Plane section transfers to the central line of the beam before bending remain plane after bending, तो ये is the right answer, option number C is the right answer according to the question. Okay, अगला क्वेश्चन कहता है the maximum area of tension reinforcement in beam shall not exceed, तो कितना होता है, फोर परसेंट होता है। और जीरो पॉइंट आपका वन फाइव परसेंट की बात करें तो ये किसके लिए होता है, पेडेस्टल के लिए होता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। ओके, फोर परसेंट बीम के लिए होता है, लेकिन अगर हम लोग कॉलम की बात करें तो उसमें जो बार होती है लॉन्गिट्यूडनल रिइंफोर्समेंट की बात करें, जब ओवरलैप नहीं हो रही है, होती है, होती है तो सिक्स परसेंट लेते हैं, लेकिन जब ओवरलैप हो रही होती है तो फोर परसेंट लेते हैं। ये मैक्सिमम की बात कर रहा हूँ, ठीक है। और मिनिमम तो हम लोग जानते हैं कि जीरो पॉइंट एट परसेंट होता है, ठीक है, लेकिन पेडेस्टल के लिए कितना होता है, minimum zero point one five percent होता है, ठीक है। बीम की बात करें तो मिनिमम कितना होता है, zero point eighty five B D upon F Y, ये मिनिमम होता है बीम के लिए। Okay, for linear elastic isotropic material the number of independent elastic constant. देखिए यहाँ पे कंफ्यूजन बहुत है बच्चों को, चार इलास्टिक कांस्टेंट अपने ई म्यू के जी चार हैं, ई म्यू इंडिपेंडेंट है, के जी डिपेंडेंट है। यहाँ पे इंडिपेंडेंट बोला है, इंडिपेंडेंट कितने, ई एन ई यानी कि दो, option number B is the right answer. अगर बोल देता इंडिपेंडेंट नहीं बोलता, यहाँ पे सिर्फ बोलता है इलास्टिक कांस्टेंट तो फोर हो जाता। अगर इंडिपेंडेंट की जगह डिपेंडेंट बोल देता फिर भी दो होते तब भी दो हो जाता। तो ये इस कॉम्बिनेशन आपको नॉलेज में होना चाहिए। अगर टोटल इलास्टिक कांस्टेंट बोल देता तो भी चार हो जाता, ठीक है, यानी कि option number B is the right answer according to the question. Okay, और एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है ये आपको याद होना चाहिए कि ई जो आपका ई जो मैं लिखता हूँ यहाँ पे E is equal to nine K G upon three K plus G, और एक, एक म्यू वाला भी होता है three K minus two G, ठीक है, और three K plus two G type में, ठीक है, वो भी होता है एक formula. Okay, creep of a material is property indicated by a time dependent strain of the material, यानी कि option number A is the right answer according to the question. Okay, अगला क्वेश्चन देखते हैं। A steel cube of volume 8000 cc यानी सीसी यानी कि सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है, is subjected to all around stress of 1330 kg per centimeter square. The bulk modulus of the material is 1.33 k ten to the power six kg per centimeter square. The volumetric strain is, देखिए हम लोग जानते हैं के क्या होता है, stress upon volumetric strain, stress upon change in volume, volumetric volume ऊपर बन जाएगा। अपने को वॉल्यूमेट्रिक चेंज बताना है कि डेल्टा we बताना है, डेल्टा we क्या हो जाएगा यहाँ से sigma into V upon K. सबसे बेस्ट है क्या पूछा है फॉर्मूले में, उसको उसी फॉर्म में ला के रख दो, जिससे आपका कैलकुलेशन मिस्टेक होने के चांसेस बहुत कम रहते हैं, अदरवाइज आपकी कोई ना कोई मिस्टेक हो ही जाती है, ठीक है।
तो सिग्मा कितना देगा, वन थ्री थ्री जीरो, वॉल्यूम कितना देगा एट थाउजेंड, ठीक है, थ्री जीरो, और के की वैल्यू दे रखी है one point three three into ten to the power six, ठीक है। अब देखिए पॉइंट हटाएंगे तो यहाँ पे दो जीरो और आ जाएगी, ठीक है, तीन दो पाँच एक छः और छः से ये चली गई, one three three one three three ये चला गया, बचा कितना एट, तो एट सेंट सी सी यानी कि एट सेंटीमीटर क्यूब आपका वॉल्यूमेट्रिक चेंज होने वाला है, यानी option number A is the right answer. Okay, in terms of bulk modulus, ठीक है, ये फॉर्मूला आ गया कि हम लोग जानते हैं कि आपका पॉइजन रेशियो इज क्या हुआ था, three K minus two G upon six K plus two G, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका three K minus two G six K plus two G, option number C is the right answer according to the question. Okay, अगला क्वेश्चन क्या कहता है, और रिजिड बार ए सी, यानी ये एक बार दे रखी हमने ए सी रिजिड बार, ठीक है, सपोर्टेड बाय थ्री रॉड्स, तीन रॉड दे रखी है, of same material, same material यानी कि आपका ई, जो भी ई के जी जो भी होने वाला है वो सेम होने वाला है। हम लोग ई लेके चलते हैं क्योंकि इलोंगेशन का कॉन्सेप्ट आएगा तो ई यूज होने वाला है। ऑफ इक्वल डाया यानी कि एरिया सेम होने वाला है, सीधा फंडा है, ठीक है। Bar A C initially horizontal, a force P is applied such that the bar A C continues to remain horizontal. इसका मतलब क्या है कि जो डिफ्लेक्शन है वो सेम होने वाला है, delta one equal to delta two equal to delta three, तीनों बार में जो डिफ्लेक्शन होने वाला सेम होने वाला है। Forces in each of the shorter bar and longer bar are, ठीक है, हम लोग सीधा फॉर्मूला जानते हैं कि delta is equal to P L by A E, क्योंकि एरिया ई कांस्टेंट है दोनों, तो ये कैंसिल हो जाएगा, यानी कि P one L one equal to P two L two, ठीक है, हमने क्या है वन इसको माना है, टू इसको माना है, ठीक है, पी वन एल वन, ठीक है, पी टू एल टू की कितनी है, टू एल वन है, तो एल वन से एल जाएगा, तो P one equal to two P two, यानी कि शॉर्टर बार में जो फोर्स आएगा वो, अ, लॉन्गर बार से ज़्यादा आएगा। कितना ज़्यादा आएगा, टू टाइम्स ज़्यादा आएगा। और ऑप्शन से चेक करते हैं, पहला वैल्यू टू टाइम्स ज़्यादा ठीक है, ये टू टाइम्स ज़्यादा नहीं है, ये टू टाइम्स क्या ये, ये तो कम है, ये, ये भी नहीं है, यानी कि option number A is the right answer according to the question, क्योंकि आप चेक करोगे जो जीरो पॉइंट फोर है वो जीरो पॉइंट टू का टू टाइम्स है, तो ऑप्शन एलिमिनेट करके आ जाएगा। अदरवाइज आप फर्दर और सॉल्व करना चाहते हैं तो आप लोग सॉल्व कर सकते हैं कि P is equal to P one plus P two, यहाँ से वैल्यू पुट करोगे तभी ये वैल्यू आपकी आएगी। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं हम लोग। As the temperature increases the viscosity of water, देखिए viscosity is a concept like friction, ठीक है। तो हम लोग जाते हैं विस्कोसिटी वाट लिक्विड में होती है उसके कोहेशन के कारण, गैसेस में होती है उसके मोमेंटम के कारण। जब हम लोग वाटर को हीट करेंगे तो उसका कोहेशन कम होगा, कम होगा तो विस्कोसिटी भी हमारी क्या होगी, रिड्यूस हो जाएगी, यानी option number D is the right answer, sorry B is the right answer, ठीक है। वहीं गैस में क्या होता है, मोमेंटम बढ़ जाता है तो विस्कोसिटी क्या हो जाती है हमारी, इंक्रीज हो जाती है, ओके। तो option number B is the right answer. वहीं गैस होता तो इंक्रीज लिखते हैं हम लोग, ओके। अगला क्वेश्चन है कैविटेशन कॉज बाय। देखिए कैविटेशन क्या है, साइफन देखा होगा आपने इस तरह, ठीक है। तो यहाँ पे इसको बोलते हैं हम लोग समीशन पॉइंट, ठीक है, जो हाईएस्ट पॉइंट होता है, ठीक है, यहाँ पे कैविटेशन होता है। क्यों? क्योंकि आपका जो प्रेशर होता है, देखिए हर एक लिक्विड का एक वेपर प्रेशर होता है, अगर वो उससे कम हो जाए तो वहाँ कैविटेशन होता है, यानी बॉइलिंग स्टार्ट हो जाती है। बॉइलिंग स्टार्ट हो जाएगी तो वो आ, आपका जो पाइप है उसको बस्ट कर देगा, कैविटेशन हो जाएगा। यानी कि ये किससे रिलेटेड है, ये प्रेशर से रिलेटेड है। प्रेशर भी कौन सा, मिनिमम प्रेशर, यानी कि लो प्रेशर, यानी कि option number A is the right answer, okay. अगला क्वेश्चन क्या कहता है, the dynamic viscosity of a fluid is 0.139 kg F second per metre square, the specific gravity of the fluid is 0.9। Kinematic viscosity आपको बतानी है, सिंपल फॉर्मूला काइनेमेटिक विस्कोसिटी हम लोग जानते हैं, डायनामेटिक अपन डेंसिटी, डायनामेटिक कितनी दे रखी है 0.139 और डेंसिटी कितनी दे रखी है आपको 0.95 into ten to the power three. इसको सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आएगा option number C zero point triple zero one four six metre square per second, okay. अगला क्वेश्चन क्या कहता है, an iron needle place on water surface in a tank floats on the water although its weight is more, this is due to. तो ये किस फिनोमेना पे बेस है, ये बेस है आपका सरफेस टेंशन पे, यानी कि option number D is the right answer, okay. अगला क्वेश्चन क्या कहता है, the height of capillary in tube. देखिए कैपिलरी का फॉर्मूला आप लोग जानते हैं, एच इक्वल टू क्या होता है, फोर सिग्मा, ठीक है, cos theta upon gamma into D, ठीक है। तो हाइट ऑफ कैपिलरी की बात करें तो increase with increasing dia, अगर डाया इंक्रीज होगा तो कैपिलरी क्या रिड्यूस होगी, तो गलत है। Increase with decrease in dia, dia decrease होगा तो इंक्रीज होगी, तो ये तो सही है, तो ऑप्शन नंबर बी एक राइट आंसर है। सी को देखते हैं, decrease with increasing in surface tension, surface tension तो यही है ना, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो, तो इसके साथ इंक्रीज होगी, डिक्रीज कैसे होगी, तो ये भी गलत है। डी को देखते हैं, increase with an increase in specific weight, specific weight तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, तो ये भी गलत है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो आपका बी है वो राइट आंसर है, ओके। अगला क्वेश्चन देखते हैं, which of the following instrument is used for baseline measurement. देखिए कॉन्सेप्ट क्या है कि हम लोग इन्वर्ट टेप यूज़ करते हैं, मैं इसका आंसर बता देता हूँ आपको। इन्वर्ट टेप यूज़ करते हैं, इसका कॉन्सेप्ट क्या है मैं आपको बताता हूँ। हमारा मेन रीजन क्या होता है यूज़ करने का किसी भी चेन टेप को, कि वो हमको एक्यूरेट मेजरमेंट दे। जितना ज़्यादा स्टील होगा, ठीक है, क्यों हम लोग चेंज इन लेंथ क्या जानते हैं, L alpha delta T, temperature पर हमारा कंट्रोल नहीं है, लेंथ फिक्स रहती है, अल्फा उसका थर्मल कोफिशिएंट जितना ज़्यादा होगा उतना उसकी लेंथ में वेरिएशन आएगा जो हम लोग नहीं चाहते, ठीक है, जो कि मेटलिक टाइप में होता है अपना, ठीक है। इन्वर्ट टेप में क्या होता है, आपका निकल होता है 36% होता है और स्टील होती है 64% होती है। स्टील कम हो जाती है, निकल बढ़ जाता है, और निकल का जो, अ, अल्फा है वो वन बाय थर्ड होता है, यानी कि उसका जो एक्सपेंशन होता है, वेरिएशन होता है, चेंजेस होता है जो भी, वो बहुत कम आता है। इस वजह से हम लोग इन्वर्ट टेप को यूज़ करते हैं एक्यूरेट मेजरमेंट के लिए, क्योंकि बेस लाइन हमारी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। तो option number D is the right answer. Okay, अगला क्वेश्चन है, which of the following method of offset involves less measurement on the ground. तो लेस मेजरमेंट होता है परपेंडिकुलर ऑफसेट, सबसे बेस्ट होता है परपेंडिकुलर, ठीक है। आप लोग कभी करेंगे फील्ड में तो आप लोगों को पता चलेगा सबसे लेस मेजरमेंट होता है आपका परपेंडिकुलर, ठीक है। तो option number A is the right answer according to the question. और एक कंफ्यूजन दूर कर दूं कि ऑफसेट दो टाइप के होते हैं, एक परपेंडिकुलर भी होता है, एक आपका ऑब्लिक भी होता है। ओके, अगला क्वेश्चन है, if fore bearing of line A B 35 degree and that of line B C 15 degree, then the included angle between the chain. देखिए इंक्लूडेड एंगल का कॉन्सेप्ट क्या है, इंक्लूडेड एंगल का कॉन्सेप्ट है, ये एक लाइन है, ये एक लाइन है, तो पिछली लाइन से इस तरह अपने को क्लॉकवाइज में चलना, जो भी एंगल बने वो इंक्लूडेड एंगल है, सीधा फंडा ये है, इसको आपको फोकस रखना है। ओके, तो यहाँ पर हम लोग डायग्राम बनाते हैं, ए बी का कितना है, ये ए मान लेते हैं हम लोग, ये 35 डिग्री है, ठीक है, और यहाँ से ए है, ये हो गया, और फिर ये बी हो गया, यहाँ से कितना है, ये कम जाएगा, ये 15 डिग्री है, कितना है, ये 15 डिग्री है। तो अपने को ये वाला एंगल बताना है यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। तो ये 35 है तो ये भी 35 होगा, ये कितना बचेगा, 65 बचेगा, फिर ये कितना होगा, ये 90 होगा, तो ये 90 होगा, फिर बचा कितना, 15 जोड़ लेंगे, तो इसको जोड़ेंगे 5 5 10 0 1 लगी 9 10 और 1 कितना हो जाएगा आपका अराउंड 1 6, ये 55 आएगा, ठीक है, हाँ ये 55 आएगा। ओके, 65 नहीं होगा, ये 55 होगा, तो यहाँ आएगा 160, यानी कि 160 degree is the right answer, option number C is the right answer according to the question. Okay, अगला क्वेश्चन देखते हैं, the error which occurs when image formed by object is not in the same plane with crosshair of telescope, तो इसको बोलते हैं हम लोग पैरेलैक्स, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, the error in the horizontal circle reading due to the line of collimation not being perpendicular to the trunnion axis is eliminated by. तो हम लोग क्या करते हैं, बोथ फेस रीडिंग लेते हैं, लेफ्ट भी लेंगे राइट भी लेंगे, ठीक है। तो taking reading on the different, different नहीं होता ये तो गलत है, taking reading on the both face, यानी option number B is the right answer, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे ये वीडियो कंप्लीट होता है। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। जितने क्वेश्चन थे मेजोरिटी 45 है। अगली वीडियो में हम लोग 50 क्वेश्चंस करेंगे। इस तरह हम लोग एक नया टॉपिक और जो भी सब्जेक्ट होगा उसको ऐड करेंगे, ठीक है। इस तरह हम लोग वन बाय वन क्वेश्चन की ओर बढ़ते जाएंगे, जिससे आपका प्रीवियस क्वेश्चन भी ना छूटे और जो नए टॉपिक्स हैं उनको भी हम लोग कवर करते जाएं। ओके, तो आई होप कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर कोई भी क्वेरी रहती है तो आप कमेंट कीजिए, वीडियो कैसा लगा कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then be happy, keep learning and don't forget keep smiling.